Light right angle isosceles triangle AB is placed in uniform magnetic field. चलो एक लूप लेके आए हम, ध्यान देना कि यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में रखा हुआ है, तो अगर यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में कोई भी लूप होता है किसी भी शेप का, ये लूप है, इसके शेप से कोई मतलब नहीं है, मतलब ये है कि अगर ये यूनिफॉर्म फील्ड में है, यूनिफॉर्म फील्ड में है, मैग्नेटिक फील्ड यूनिफॉर्म है, तो इस पे टॉर्क जीरो नहीं भी हो सकता है और टॉर्क जीरो भी हो सकता है, बट इस पे जो फोर्स है वो ऑलवेज जीरो होता है, ठीक है, क्योंकि एक करंट कैरिंग डाइपोल जो, एक करंट कैरिंग कॉयल जो है, ये करंट कैरिंग कॉयल वो एक मैग्नेट की तरह बिहेव करता है, ठीक है, ये इक्विवेलेंट टू मैग्नेट। तो जब इस मैग्नेट को मैं यूनिफॉर्म फील्ड में रखूंगा तो नॉर्थ और साउथ पोल पे इक्वल फोर्स लगेंगे और वो कैंसिल हो जाएंगे, तो फोर्स हमेशा जीरो होगा। अगर करंट कैरिंग कॉयल ऐसे है अभी, तो अगर करंट कैरिंग ऐसे राइट हैंड को कर्ल कर देते हैं तो मैग्नेटिक फील्ड यहाँ से मैग्नेटिक मोमेंट ऊपर आ जाएगा, एरिया वेक्टर भी ऊपर आ जाएगा और मैग्नेटिक फील्ड भी इसका ऊपर ही आएगा, क्योंकि ये ये नॉर्थ पोल है तो मैग्नेटिक फील्ड इधर से निकलेगा ना, नॉर्थ पोल और साउथ पोल, ठीक है। तो मैग्नेटिक फील्ड लाइनें कहाँ से निकलती है, नॉर्थ से साउथ। कभी भूल जाना तो मेरा नाम याद कर लेना, ये नवनीत सिंह, नवनीत, ठीक है, navneet sir मतलब नवनीत सिंह, मेरा नाम याद रखना, नॉर्थ से साउथ, मैग्नेटिक फील्ड लाइन नॉर्थ से साउथ होती है और डाइपोल मोमेंट साउथ से नॉर्थ होता है। तो ये जो चीज़ है यहाँ से हमें पता है कि एक करंट कैरिंग लूप है, अगर मैग्नेटिक फील्ड में रखेंगे तो नेट फोर्स जीरो होगा। अभी लूप किस शेप का है इससे कोई मतलब नहीं है किस शेप का यार, बट है तो एक्टिंग और magnetic field uniform acting along A B. तो अभी जो है लूप इस तरह से रखा गया है कि मैग्नेटिक फील्ड ए बी और C, magnetic field A B के अलोंग लग रहा है, ये है मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन। तो अगर मैग्नेटिक फील्ड ए बी के अलोंग रख रहा है, हम सबको पता है कि इस वाले इस वाले कंडक्टर पे ये जो पार्ट है वायर का, ये इस तरह से कंडक्टर है, तो कोई भी कंडक्टर अगर इसमें करंट कैसे फ्लो हो रही है, कैसे भी फ्लो करा दो, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज, इससे कोई मतलब नहीं है, नेट फोर्स तो जीरो ही होगा भाई। तो <clears throat> हाँ, करंट इस पे ऐसे, मैग्नेटिक फील्ड ऐसे है, यूनिफॉर्म है, तो इस टाइप से मैग्नेटिक फील्ड, तो करंट इस पे जो फोर्स लगेगा, force on a current carrying conductor is equal to BL sine theta होता है। अगर कोई कं, एक कंडक्टर है मैग्नेटिक फील्ड में रखूंगा तो उस पर फोर्स जीरो होता है यार। तो इस वाले पे जो फोर्स है जो कि मैग्नेटिक फील्ड के पैरेलल है, साइन जीरो है, तो इस इस वाले पे मैग्नेटिक फोर्स लगेगा ही नहीं। जो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है वो इस पे फोर्स जीरो लगाएगी। और ये कहता है कि फोर्स ऑन बीसी, बीसी पे फोर्स एफ है, तो एसी पे कितना होना चाहिए, एसी पे माइनस एफ होगा तभी तो जीरो होगा, कुल मिला के नेट पे जीरो होगा यार, समझ रहे हो ना। तो एसी पे माइनस एफ सही है, और नहीं तो आप इसको कैलकुलेट भी कर सकते हो मैथमेटिकली।
चलो थोड़ा सा मैं और आपको आ, इसको कैलकुलेट करके दिखा देता हूँ कि कैसे आप इसको कैलकुलेट करोगे। देखो force force on A B plus force on A C plus force on B C इन सभी वेक्टर फोर्स का सम ज़ीरो होना चाहिए, क्योंकि नेट फोर्स जो है वो net force on a loop zero होता है यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में। तो ए बी पर ये जो ए बी है इस पे तो कोई फोर्स ही नहीं लगेगा, ये तो मैग्नेटिक फील्ड के पैरेलल है, तो ए बी पर तो फोर्स ज़ीरो हो गया। और आ, एक पे और ए सी बी सी पे दिया हुआ एफ है, तो ए सी पे हमें निकालना है, तो ए बी पे हो गया ज़ीरो और ए सी पे हमें फोर्स निकालना है, और ए बी पर बी सी पर एफ वेक्टर दिया हुआ है that is equal to zero. तो फोर्स ऑन ए सी जो होगा, force on A C that is minus vector F के इक्वल होगा। तो ये आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। मैथमेटिकली भी कर सकते हो और लॉजिकली भी कर सकते हो यार। लॉजिकली करना ज़्यादा आसान है क्योंकि कॉन्सेप्ट है ना, हमें पता है कि नेट फोर्स जीरो है, इस पर कोई फोर्स ही नहीं लगा, इस पे एफ है तो इस पे माइनस एफ होगा, सिंपल सी बात है।